Hi friends, welcome back to Education India. दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे किसान कर्ज माफी 2021 के बारे में, जहां पर सरकार ने आखिरकार बहुत ही बड़ी घोषणा कर डाली है, जिसके बाद में सभी किसानों का संपूर्ण लोन माफ किया जाएगा और 16 लाख किसानों को यह फायदा मिलेगा। यानी 16 लाख किसानों के लिए सरकार ने आदेश जारी किया है। ऐसे में किसानों को बहुत ही बड़ा तोहफा मिला है। तो अभी हम आप सभी को किसान कर्ज माफी 2021 के बारे में पूरी जानकारी इस वीडियो में देंगे, तो इसलिए आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिए। लेकिन उससे पहले आप सभी से हमारा एक छोटा सा निवेदन है कि आपके अपने इस चैनल को आप अवश्य सब्सक्राइब करिए और पास में दिख रहे घंटी के निशान को दबाइए ताकि आपको आगे भी किसान कर्ज माफी के बारे में हर एक जानकारी सबसे पहले देखने को मिले। तो चलिए अभी हम जानते हैं कर्ज माफी 2021 को लेकर आ रही अभी अभी की बहुत ही बड़ी खबर के बारे में पूरी जानकारी। तो तमिलनाडु से किसान कर्ज माफी को लेकर बड़ी खबर निकल के सामने आ चुकी है, जहां पर चुनाव से पहले 12,110 करोड़ रुपए का कृषि कर्ज माफ किया जाएगा। इसको लेकर तमिलनाडु की सरकार ने ऐलान कर दिया और 16 लाख किसानों को यह फायदा मिलेगा। ऐसे में किसानों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी निकल के सामने आ चुकी है। तो तमिलनाडु की एआईएडीएमके सरकार ने राज्य के किसानों के लिए राहत भरा कदम उठाते हुए शुक्रवार को अहम ऐलान किया। इसके तहत राज्य के कोऑपरेटिव बैंक से लिए गए फसली कर्ज को माफ कर दिया जाएगा और चुनाव से पहले ये बड़ा दाव माना जा रहा है सरकार की ओर से, जहां पर एआईएडीएमके सरकार ने इस साल होने वाले विधानसभा चुनाव से ठीक पहले 12,110 करोड़ रुपए का लोन माफ करने की घोषणा की। इसके तहत 16 लाख किसानों को फायदा मिलेगा और 16 लाख किसानों का संपूर्ण लोन माफ किया जाएगा, जो कि कोऑपरेटिव बैंकों से लिया होगा वही लोन माफ किया जाएगा। इसको लेकर जानकारी दिए। वहीं राज्य विधानसभा में इसकी घोषणा करते हुए मुख्यमंत्री के पलानीस्वामी ने कहा है कि तमिलनाडु के मुख्यमंत्री के पलानीस्वामी की ओर से ऐलान हुआ है कि कोऑपरेटिव बैंकों से लिया जाने वाला फसली कर्जा माफ कर दिया जाएगा। इससे यहां के करीब सोलह पॉइंट तेरह लाख किसानों को फायदा मिलेगा। उन्होंने कहा है कि ये योजना तत्काल प्रभाव से लागू होगी और आवश्यक वित्तीय आवंटन उनकी सरकार द्वारा किया जाएगा। सीएम ने कहा है कि एआईएडीएमके एकमात्र ऐसी पार्टी है जो वादों को पूरा करती है और नए कल्याणकारी उपायों के साथ भी आती है। वहीं विपक्षी डीएमके पर निशाना साधते हुए उन्होंने कहा कि पार्टी ने दो एकड़ जमीन का वादा किया था, लेकिन इसे लागू करने में वह विफल रही। यानी डीएमके पर यह निशाना साधा गया और इसी के साथ ही किसानों को तोहफा दिया है।
वहीं आगे मुख्यमंत्री ने कहा है कि राज्य में चक्रवाती तूफान निवार, बुरेवी और भारी बारिश के कारण किसानों की स्थिति बदहाल है और जिसे देखते हुए फैसला किया जा रहा है। मुख्यमंत्री ने इससे पहले भी ये कहा था कि खराब हुई फसलों के मुआवजे के तौर पर एक हजार एक सौ सत्रह करोड़ रुपए की राशि दी जाएगी और जिससे करीब 11 लाख किसानों को फायदा मिलने की उम्मीद है। और बताते चले कि राज्य में इसी साल विधानसभा चुनाव होने इससे पहले यह बड़ा दाव माना जा रहा है कि पलानीस्वामी की ओर से, सरकार की ओर से। तो इस प्रकार से ये पूरी जानकारी कर्ज माफी 2021 को लेकर निकल के सामने आई है, जो कि देश के एक बड़े राज्य तमिलनाडु से निकल के सामने आई। और दोस्तों इसी प्रकार अन्य राज्य जहां पर इस साल चुनाव होंगे वहां पर किसानों को लुभाने के लिए इस प्रकार का दाव खेला जा सकता है सरकार की ओर से। और दोस्तों पश्चिम बंगाल में किसानों की कर्ज माफी को लेकर जो है ममता बनर्जी की सरकार में लगातार गुफ्तगू हो रही है, विचार विमर्श का दौर जारी है। तो इस प्रकार ये पूरी जानकारी आप सभी के लिए निकल के सामने आई थी। तो दोस्तों यदि आपको ये पूरी जानकारी अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को एक लाइक करिए और दोस्तों आगे भी इसी प्रकार के अन्य खबरों के लिए आपके अपने इस चैनल को आप अवश्य सब्सक्राइब कर डालिए। तो आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।